हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से लेकर आ गई हूँ आपके पास एक और माइक्रोवेव की डिश। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी किस प्रकार से आप माइक्रोवेव में mug cake बना सकते हैं और वो भी सिर्फ एक मिनट में बन के तैयार हो जाता है। और इसे मैं एक बाउल में बनाऊंगी क्योंकि अगर किसी के पास मग नहीं है तो आप घर पे जो भी आपके पास बाउल हो, कटोरी हो, कांच की या इस तरह से डिनर सेट की, आप उसमें बना सकते हैं। और ये बहुत ही यम्मी और बहुत ही मस्त बनता है और सिर्फ एक मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि इस केक को बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये ले लिया है मैंने मैदा, ये है ऑयल, ये है मिल्क, शक्कर, पिसी हुई शक्कर लेना है हमें, कोको पाउडर, ये चोको चिप्स हैं मेरे पास कुछ, वो डालूंगी मैं इसे। और ये है नमक, पिंच ऑफ नमक लेना है आपको। और इसी तरह से पिंच ऑफ खाने का सोडा लेना है। और ये लेना है आपको बेकिंग पाउडर, ये मेरे पास वीकफील्ड का बेकिंग पाउडर है, आपके पास जो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और मैंने मेज़रमेंट के लिए स्पून ली है, आपके पास घर पे जो भी स्पून है उससे ही मेज़रमेंट करिए। और मेज़रमेंट करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बता देती हूँ कि इस तरह से मेज़रमेंट करिए। आप इस तरह से चम्मच को भरिए और फिंगर से इस तरह से फ्लैट करिए। अगर आप मेज़रमेंट सही नहीं करेंगे तो आपका केक अच्छा नहीं बनेगा। मैं इसमें तीन चम्मच मैदा इस्तेमाल करूँगी और इस तरह से फिर फ्लैट करके इस तरह से लेना है। बहुत ध्यान से देखिए, एक बार फिर से दिखा देती हूँ आपको। इस तरह से भरिए मैदे को और इस तरह से फिंगर से आपको फ्लैट करना है। इस तरह से तीन चम्मच मैदा हो गया है। अब हम इसमें कोको पाउडर ऐड करेंगे। कोको पाउडर को भी हमें मेज़रमेंट करना पड़ता है। इस तरह से हमने चम्मच में लिया और इसको फिंगर से फ्लैट किया और ये इतना कोको पाउडर चाहिए रहेगा हमको। अब हम इसमें ऐड करेंगे शुगर। शुगर को मेज़रमेंट करने की ज़रूरत नहीं रहती, आप इसमें कम ज़्यादा सब चल जाता है। बस तीन चम्मच मैदे में दो चम्मच शक्कर बहुत होती है। अगर आप कम मीठा पसंद कर सक करते हैं तो थोड़ा कम डालिए। अब मैं इसमें डालूँगी ये सोडा, पिंच ऑफ सोडा है, ये खाने वाला सोडा। और इसमें ऐड करेंगे नमक। chocolate cake में नमक डालना बहुत ज़रूरी होता है, इससे हमारा केक मॉइस्ट बनता है। और ये लिया है मैंने बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर को भी मेज़रमेंट करना ज़रूरी है। एक छोटी चम्मच ली है मैंने और इससे देखिए इस इतना नहीं डालेंगे, इसे भी हम अपनी फिंगर से फ्लैट करेंगे इस तरह से। और ये देखिए आधा चम्मच हो गया है। अब इसे आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। हमारे जितने भी सूखा आइटम है वो तैयार है। हमें इसे फोक की सहायता से एक अच्छी तरह से मिलाना है। आप फोक से ही मिलाइएगा, चम्मच से इतना अच्छा से नहीं मिलता है।
इसको हमें पूरी तरह से अच्छी तरह से मिलाना रहता है, जिससे कि जो हमने बेकिंग पाउडर सोडा डाला है वो अच्छी तरह से पूरे मैदे में मिल जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल को भी हमें उसी चम्मच से मेज़रमेंट करना है जिससे हमने मैदा लिया है। इसमें हमें टू, दो चम्मच ऑयल लगेगा। मेज़रमेंट का बहुत ध्यान रखिएगा, जिस चम्मच से आप मैदा को लेंगे उसी चम्मच से सारी चीज़ों को मेज़रमेंट करके डालेंगे। इसी तरह से हमें इसे इस तरह से अच्छे से मिला देना है। जब आपका तेल सब पूरे इस मटेरियल में मिल जाएगा तब हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क को भी हम उसी चम्मच से मेज़रमेंट करेंगे जिससे हमने मैदा लिया था। इसमें हमें तीन चम्मच मिल्क लग जाएगा, लेकिन हमें इसे एक साथ नहीं डालना है। पहले आप दो चम्मच मिल्क को डालिए और उसको अच्छी तरह से मिलाइए, क्योंकि कभी-कभी गुठली पड़ सकती हैं। दो चम्मच मिलाकर उसको आप अच्छी तरह से मिलाइए, जिससे सारी गुठलियाँ अच्छी तरह से जो भी अगर बनी होंगी वो सब मिट जाएंगी अच्छी तरह से, कुछ भी गुठली नहीं रह जाएंगी। अब लास्ट में हम एक चम्मच मिल्क और करें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से फेंट देंगे। एक दो मिनट के लिए इसे फेंटना बहुत ज़रूरी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा एसेंस। यह है वनीला एसेंस। chocolate cake में भी वनीला एसेंस ही लगता है। थोड़ा सा ये एसेंस ऐड कर दूँगी मैं। अब इसको हम अच्छी तरह से एक दो मिनट के लिए फेंट देंगे। और देखिए कितना क्रीमी है और ये अभी से इतना टेस्टी दिख रहा है। इसे आप एक दो मिनट ज़रूर फेरिए, तभी आपका केक अच्छा सा फ्लफ़ी और फूला फूला बनेगा। ये देखिए इस तरह से होना चाहिए आपका केक। केक का जो बैटर है वो इस तरह से फ्लोई होना चाहिए और इस तरह से आपको बहुत अच्छी तरह से फेंटना है। कई बार लोग mug cake बनाते उसे फेंटते नहीं हैं, पर आपको इस इस mug cake को बनाने के लिए भी इस तरह से फेंटना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये हमारा बैटर तैयार है। अब हम इसे microwave में रखेंगे और मैंने थोड़े से जो चौकी चिप्स दिखाए थे उसे भी मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ। ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो आप डालिए, नहीं तो ज़रूरी नहीं है। अब हम इसे microwave में रख देंगे। अब आप microwave की सेटिंग को बहुत अच्छी तरह से देख लीजिए। इसे मैं माइक्रो मोड पर पकाऊंगी, इसलिए ये बीच वाली बटन से सब कुछ होता है इस वाले एलजी के microwave में। तो मैंने 900 डिग्री सेट किया है और स्टार्ट की बटन को दबा दिया है। अब हमें 900 डिग्री पर ही इसे पकाना है, तो एक और बार फिर से स्टार्ट की बटन को दबाएंगे। अब हमें टाइम सेट करेंगे तो हम वन मिनट का टाइम सेट कर देंगे और स्टार्ट के बटन को फिर से दबा देंगे तो हमारा केक पकना चालू हो जाएगा और एक मिनट में ही हमारा केक पक के तैयार हो जाएगा और बहुत ही मस्त और बहुत ही फ्लफ़ी और बहुत ही यम्मी बनता है। बस एक मिनट होने ही वाले हैं तो मैं आपको भी दिखाती हूँ कि किस तरह से हमारा ये केक तैयार हुआ है।
ये देखिए एक मिनट हो गए हैं। अब मैं इसे निकाल के दिखाती हूँ आपको किस तरह से हमारा केक तैयार हुआ है। ये देखिए कितना फूल गया है। मैंने इस फोक डाल के देखेंगे, ये देखिए पक गया है क्योंकि कुछ भी फोक में नहीं निकला। और मैं इसको आपको थोड़ा सा निकाल के भी दिखाती हूँ। ये देखिए इसमें कितनी अच्छे से जाली बनी है और कितना फ्लफ़ी और कितना मॉइस्ट दिख रहा है। इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप इसको इसी तरह से खा लेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये देखिए इसमें बिल्कुल भी एक कच्चा कहीं से भी नहीं है, बहुत अच्छी तरह से बना है। मैं आपको इसे स्पून से भी निकाल के दिखाती हूँ कि किस तरह से ये बना है और बहुत ही टेस्टी रहता है। ये देखिए कितनी अच्छे से तरह से गुई और बिल्कुल सॉफ्ट बना है। थैंक यू फ्रेंड्स, video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर।